लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें करें लेटेस्त! अलो? ako? हालो हलो, जोनी येश हौंग कॉंग से आया हुआ शाकार साब का दो करोर का माल गोदी में फस गया है माल फस गया? ये कैसे हो सकता है? वो कस्तम ऑफिसर जो शाकार साब से मिला हुआ था उसका टांसपर हो गया है अब हमें गोदी के गोदाम में जाका डाल कर ही माल निकालना होगा ओके समझ लो कि तुम लोगों ने कुछ नहीं देखा अगर किसी ने हमारे खिलाफ गवाई दी तो उसे जिन्दा जला दिया जाएगा िन्दार भाल इसान पीऊ से चील, आसमान से उतर कर जमीन पटलपणने वाले के यह सिर्फ़ परादर, फोल्या थीज़ू कीडे मकोडों को अपने पंजों में दबोच के शांत कर देती है उसी तरह से हम चोर बदमाश और डाकों को शांत कर देते हैं हमारा नाम प्रशांत है कौन थे ओ गुंडे उनका हुलिया बताओ ताकि पुलिस उनको ग्रेफ तार कर सके खामोश क्यों खड़े हो तूम बताओ तूम बताओ इंस्पेक्टर साब यह बेचार लोग क्या बताएंगे सब डरे हुए हैं अब आई न हमारे सब हम बताते हैं आपको आईए यह तुम लोगों की पहली गलती थी इसलिए गोलिया परचाईयों पर चली अगर तुम लोगों ने दुबारा ऐसी गलती की तो गोलिया सीध ही तुमारे सीने पर चलेंगी कौन है वो जिसने शाकाल से दुश्मनी करके मात को दावत दी है बास वो एक कुली है जिसका नम परशांत है परशांत है रामू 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 है अई देखो अरे हम उतर चिला रहा है मोटर गाड़ी के हान के माफिक और हमारा भीया तो यह एकदम पढ़ने में लगा हुआ है कर रामू देखो आम तुमारे ले क्यालाए है अणि ऩरा आली और अवह हुआ आए कखा रहरे खांट उंसक्या नख़नतर आइं अब वहहता हुः थाचा ईप कर एक अंभरती यह ॉमकों आरे अनग्रेजी सीखातां है हम थाना गैते हाँ काहे अरे जो चोर सब भाग गयते ना वो सब के सब पकड़े गये शस्ले भाग के जाएंगे कहा कल कोट में उनके खिलाब गवाई देदेंगे तो साले सब ठीक हो जाएंगे नहीं तुम गवाई नहीं दोगे हम गवाई नहीं दूगा अरे हम अकेला आदमी जो अपनी आखों से देखा है हम गवाई नहीं दूगा सब छूट जाएंगे कहा ना ये गवाई तुम नहीं दोगे, हमने सुदा है, वो सब गुंडे हैं, जहले हैं, देखो, हमरे गाउं में कितने जहरीले साप भरे हैं, उनके डर से कोई गाउं में रहना छोड़ता नहीं है, नहीं, यह मर्द का बाजू सिर्फ इसले बना है, के जुल्म के खिलाफ अरे, सुनो, तुमको मुन्ना और हमारी कसम, तुम कल कोट में गवाई नहीं दोगे, और अगर तुम लोगे कसम के बतले कुछ भी कर सकतें, कुछ भी, चाहे तो हमरे बदन गे खून काय का कत्रा मांग लो, हस्ते हस्ते दे देंगे, लेकिन ऐसी कोई कसम मत दो, कि हमरा तो तुमी वो कूली हो जो कॉर्ट में हमारे आदमियों के खिलाब आवाज उठाना चाहता है आवाज उठाना तो बहुत हलकिसी चीजे साहिब अगर हम चाहे ना तोनों के अर्थियां भी उठा सकते हैं मगर हम आपको पहचाने नहीं साहिब मेरा नाम शाकाल है जो हमारे खिलाब आवाज उठाता है हम उसे खामोश कर देते हैं बहुत उची उची बाते कर रहे हैं अरे हम वो है जो उड़ती चिडिया के पंक काट को उसको शांत कर देते हैं हमरा नाम प्रशान थे बच्चा जब तक आग से जलता नहीं उसे खिलाओना समझता है जरा उदर देखो मेरे एक इशारे की देर दोनों लाश में बदल जाएंगे हरो तू अधालत में वही कहेगा तो मैं चाहूंगा माई बाप हम गाओं से सहर आये थे बहुत बड़ा आदमी बनने के लिए लेकिन भाग के देखिए कि हम बन गए साला एक कूली हैं लेकिन बड़ा आदमी बनने की इच्छा हम अपने दिल से निकाल नहीं सके हो जो इसलिए मौका मिलते ही चोरी के और पकड़े गए और घबरा के सारा का सारा इल्जाम हम इंदेवता सरूब लोगों के उपर लगा दिया है लेकिन हजूर माई बाप अब हम यह सुईकार करते हैं कि यह सारा कसूर हमारा है और यह लोग बिलकुल बेकसूर है चूंकि मुझरिम प्रशांद ने खुद अक्बाले जुर्म कर लिया है इसलिए अदालत उसे ताजिरात हिन जेरे दफ़ा 276 के तहर दो साल खैद बामुशक्कत सजा देती है पुशक्तरम बेकसू हमाइ कि रहा हुआ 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 भाबी! भाईया क्या चोर है? तुमको क्या लगता है? तुम्हारा भाईया चोर है? तो फिर वो जेल क्यों गया? क्लास के सारे लड़के उनको चोर क्यों कहते है? तुमको यादने ही, रामू, जब हमारे कनपत्टी में पिस्तॉल रखती थी, तो तुम्हारे भाई में हमारे जान बचाने के खातिर चोरी का जुटा एलसम अपने सर ले लिया था देख रामू तेरे भाई तो देवता है देवता प्रशांद तुमको दो जेल में भी खाना मिल जाता है लेकिन बाहर रामू और पारवजी को क्या खाना नसीव हो रहा होगा पादवती बहन तुम अपने मंगल सुत्र वेच रही हो हा लाला मैं जानती हूं एक सुहागन का मंगल सुत्र उसकी चीता के साथ ही जलता है लेकिन मैं वो बदनसीव हूं जो जीतेजी अपने सुहाग के निशानी को बेच रहे हूं तक कि अपने सुहाग का सपना पूरा कर सको लाला उनके एक ही सपना है उनका भाई राम पर लिखर बहुत बड़ आपमी बन जाए और आज आज उसकी फीज बने की आखरी तारिक है अच्छा अच्छा यह लो दो सो रुपया है अच्छा लाला अच्छा इरे इसकुल के फीज याद से दे दे नहां अरे वाँ दो सो रुपया कहां से लाई पती माहराज तो जेल में चेक्की पीस रहे है और यह यह ग्यों की तरह पिस रही है लगता है इसनों भी चोरी का काम शुरू कर दिया मैं तुमारा अग्रे हाथ जोटी हूं मेरी रुपया वपस कर दो और ना रामु कर जा जाएगा ो एक पी इसवाब्ण भी कर जाए तो यह रुपया हम वापस नही देंगे मगर हाँ, तुम ये जवानी हम पर निचावर कर दो, तो हम ये रुपया तुम पर निचावर कर देंगे. चोटे मेरा हाद तोबाद! अपे, देरीक तुट! जड़ा! तुझे लगाती ही? कैसे लादी? अच्छी हुू अपना राम तो ठीक है, ना रहा है. अच्छा है. उसके इम्तहान के तैयारी ठीक चल लिए हाँ उसकी फीस भर दी तुमने हाँ भर दी पैसे कहा से मिले वो मैंने पहले से कुछ पैसे जमा किये थे और फिर मुझे एक नौकरी भी मिल गई हाँ हाँ पारवती हमरा तो एक ही सपना है किराम पढ़ लेके बहुत बड़ा आदमी बंचा है उसका ख्याल रखना परवंधी अब तो तुम ही उसके सब कुछ हो अरे तुमारा मंगल सुत्र कहा है मंगल सुत्र मैंने मैं बेच डगा स्कूल की फीस जदेनी थी ओफ पारवाती तुमारा चेहरा देकर ही हमको समाझ जाना चाहिए था कि तुम लोगोने मेरे बगार कैसे दिन गुजारे होंगा है तुम रो क्यों रही हो बारवाती रोमार तुमने जो कुछ भी किया है मुन्ना को एक बड़ा आदमी बनाने के लिए किया है ना जो पैसे मिले थे वह सब उन गुंडों ने चेल लिए जिन तुम्हारा मंगल सूत्र चीना है जोने मेरे मुन्ना की फीस और उसकी रोटी चीनी है उन जालिमों से मैं उनकी चिन्दकी चीनी हूंगा कि अन्यों से लेत Cup। है Jack, हूभे इघू? क्यों चुम्हाइ। तुम तुम तर जेल में ते यहां कैसे आगए यह मत पूछो कि हम कैसे आगए यह पूछो कि हम क्यों आए है जिस गरीब की बीवी का मंगल सूत्र बाजार में बिकने के लिए आ जाए जिसके छोटे भाई के फीस का पैसा चीन लिया जाए और वो जब कुछ बोले तो उसे कुट्टे कितना मारा जाए उस गरीब के खून का उबाल जेल तो क्या कि दुनिया की कोई देवार नहीं रौप सकती है तुम लोगन हमरे मुन्ना की जिन्दगी का एक साल बरबाद किया है हम तुम लोगों की पूरी जिन्दगी बरबाद कर देंगे पुम लोगा benefits मुम लोगों कि अज़का बीतί कर दोगों कि अ. झजडर खुछ खाओSoji. कि अजय कि अजय कि अजय कि अजय कि अजय कि मैंने तुम लोगों को पहले ही कहा था कि तुमारी दूसरी गलती का अंजयाम तुमारी मौत होगी इसलिए उठाओ पिस्तॉल और अपनी मौत की रस्म को अदा करो उठाओ तन्पटी पर रखो और चलाओ गोली मुझे पहले से इशक था कि माउत के डर से तुम लोग गदारी पर उतर आओगे इसलिए मैंने तुमारे पिस्तॉलों में नकली गोलिया भर दी थी लेकिन मेरे पिस्तॉल की गोलिया असली है आज अब ही इसी वक्त ठीक है कौन पारवती खोलो चल्दी करो तुम इतनी रात को खी तुम जेल तो नहीं हैं नहीं हम जेल से छूड़ गये हैं लेकिन आप हम लोग इसी वक्त ही सहर छोड़ देना पड़ेगा जल्दी करो किस लिए क्या बात है हमको लगता तुम हमसे कुछ उपा रहे हो देखो हम कि अच्छाई के रास्ता पर चलके हमने दुनिया में आग लग गई अब हम सारी दुनियां में आग लगा कर देखे लिए हम अजब हम क्यांसा जाग ए हम लोग यालाग कुछниगों थो खरा छोड़े हमें जो घुद रास्ता पर बात ही हम अह रत जगको यह भगने खिसका है और ए सफस्ता है जो थarnya ताय ताय झाओ आप झाल झाल कर दो खुँवड़ कर दो कर दो कर दो पौर्स पुमक्या समझतेठें ऐसे धिसपढसे बचले गएते के समसेरे तो शेल तो कर कानू काझो के killers आरफ निससे ही इन भुना इंको छोड़ो बाष यही वह आदमी है इसने शाकाल की तखदीर में पहली बार आर लिपदी और इस वक्त जेल में दो साल की सदा कट रहा है आलिपूर जेल में इतने काम का आदमे और जेल में मुझे ही आदमी चाहिए आओ प्रशान्त आओ यह हमारे बॉस जिन्हों तुम्हें जेल से रहा करने का पूरा इंतिजाम किया है नमस्कार सर आपका योग कार में जीवन भर नहीं बूई सकता हो बोलिये मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं सर आओ कारी बैठो मुझे खबर मिली है कल ठीक तीम बजे टाइमन हारबर पर जिस हुजा नाम का एक आदमी शाकाल को पांच करोड रुपए की सोने की डिलिवरी देगा और वही सोना कल साम को पांच बजे साकाल खुद रिड वैली में आकर अपने हाथों से हमें डिलिवरी कर जाएगा साकाल हम प्रशांत बोल रहे हैं मैं दुश्मन की आवाज को अच्छी तरह पैचानता हूं पैचानते हो तो काम बहुत ही आसान हो गया क्या कि कल ठीक पांच बजे साम को तुम अपने हाथों से पांच करोड का सोना हमको रिड भैली पहुचाने आओगे समझ गए मैं दुश्मन को सोने का नहीं माउत का तुफा देता हूं किसकी तकदीर में मौत है और किसकी तकदीर में सोना यह तो तुम्हे कल पना चल जाएगा साम के ठीक पांच बजे के पांच बजड करते हैं सत Ai करा 來व हमान के किता हूं यद्षस कितैना फ्कली करता है आपना साम्का यत μας लिए के रिटोण थाफंड की कि वाप्या के आप यदिन इक नो की दुच अल्ग कर आप कर पांच बजने वाले ने ड कर 277 वाले था til आप खुद सोना लेकर रेड वैली पर पहुंगा जेंगे लगता है जेल से निकल कर सीधा पागल खाने पहुंच गया और बीना इलाज करा है वहां से लओट आया मेरी आवाज सुनकर तुम चौक गए होगे मैं जब हसता हूँ तो तुम क्या हज्जारों साकाल के दिल तहल जाते टेप बंद मत करना अगर तुमने मेरी आवाज सुनने बंद कर दी तो मौत का धमाका सुन लोगे जो पंद्रे मिनट के अंदर होने वाला है तुम्हारे काड़ी में टाइम बंब फिट है अर्वाजा खोलने जपहले अगल बगल चांक कर देख लो अगाद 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 प्राइवर गाड़ी तेच चलाओ और तेच चलाओ अर्थी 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 तुम अपनी चिता से उत्रोगे तब जब हमको माल दे दोगे हमने कहा था ना कि हम उड़ती चिडिया का पर काट कर सांथ कर देते हैं अमरा नाम प्रशान्थ है आज बाजी तुमारे हाथ में प्रशान्थ लेकिन याद रखना एक ने एक दिन बाजी पल्टेगी तब शेह मैं दूंगा और मात तुम खाओगी अरे भाई हम गाओ वाले आदमी सतरंज नहीं खेलते हैं बीच में लाइन बनागर कबड़ी खेलते हैं और कबड़ी में बाजी वही जीतता है जिसके बाजुओं में दम होता है यह जो कुछ तुम देख रहे हो यह सब तुमारा है यह सब हमारा है तुमारा है ने यह सब हमारा है अभमरी परवती को आधापटिका कर सोना नहीं पड़ेगा मुन्हा के स्कूल के फीज के लिए उसे मंगल सुत्र नहीं भीचना पड़ेगा मुन्ना को अब कोई चोर का भाई नहीं कहेगा जब मुन्ना बड़ा हो जाएगा उसको हम बहुत बड़ा आदमी बनाएंगे बहुत बड़ा आदमी बनाएंगे हुना यह ले अब मेरे बाज अब़ा ल्या चला ने तो सुरिव भजा रहा था बाजा बजाने का इतना ही शोक एत आपने बाप को बल या अरे इस कि तुन माई ना बाप है तो लावर्रिस है यह लावारिस नहीं है यह मेरा भाई है खबरदार जो किसी ने कुछ कहा कर जो किसी ने रहत जो किसी आहारा भाई है खबराब अ प्राम से है लक्षमन, लक्षमन से राम, दोनों के होटों पे एक दुझे का नाम, एक ने कही दुझे ने मानी, नान कहे दुझे ने मानी, नान कहे दुनों ग्यानी, नान कहे दुनों ग्यानी, राम से है लक्षमन, लक्षमन से राम, लक्षमन से राम, दोनो के होटों फे एक दूझे कहाम एक में कही दूझे में मानी नानक कहे दोनों क्यानी नानक कहे दोनों क्यानी मेरा रब जो पूछे मुझसे तेरी है किस में खुशी दोनों जहां के बदले में तो मांग लू तेरी दोस्ती मेरा रब जो पूछे मुझसे तेरी है किस में खुशी दोनों जहां के बदले में तो मांग लू तेरी दोस्ती तो एक के दिल की तुझे में जानी ना न कहें दोनों क्यानी ना न कहें दोनों क्यानी तो एक ने कहीं दुझे ने मानी ना न कहें दोनों क्यानी ना न कहें दोनों क्यानी जान देंगे जान देंगे हम यारों के वास्ते मौत जुदा कर सकती है बस अब तो अपने रास्ते जा देंगे जाने लेंगे हम यारों के वास्ते मौत जुदा कर सकती है बस अब तो अपने रास्ते एक के दिल की तुझे ने जानी ना न कहे दोनों ग्यानी ना न कहे दोनों ग्यानी राम से है लक्षमन, लक्षमन से राम दोनों के होटों पे एक दुझे खारान एक ने कहे दुझे ने मानी एक ने कही दुझे ने मानी ना न कहे दोनों ग्यानी ना न कहे दोनों ग्यानी झाल, भजोजए दो पाल पीके साब हांग कांग से दो करोर के हमारे हीरे सी कुइन जहाद से निकल चुके हैं और पीके साब मैंने उन्हें तीन करोर में बेशने के इंद पर जाम कर लिया है हुआ साबलब लेकिन क्या तीन करोर रुपय उसके कीमत कम है अब होत कम है क्या है कि हमने टॉनी से वह साथा पांच करो रुपयों में तै कर लिया है पूसर यह जल लिखान इस लिफावे में सारी इंफॉर्मेशन है यह रही तुमारे इंफॉर्मेशन की केमत तूज तूज ने आज क्यों मुझे जर सा लग रहा है अरे तुम्हारे होते हुए कोई मेरा बाल बाका नहीं का सथा पार्वंटी डर किस बात का सच तो यह है कि जो सूकर मन की शांती हमारे तूटे पूटे घर में थी वो मन की शांती इस महल की दिवारों में नाचाने कहां खो गए तब हम गारीब जरूर थे लेकिन मन के अंदर एक पक्का विश्वास रहता था कि शाम होते तुम जरूर घर लोटोगे मगर आप अब ज देखो बबारवती आज से जो आसु अकत्रह तपक जाता है वो फिर आख में वापस नहीं लोट सकता वह सही मुझे भी तुम अबनी आख से तपक आवास अकत्रह सबढ़ा ना है कि यहां पावी बावी कहा है यह आप लोग्या बात है भाई आज जगल जोड़ी बड़ी खुश निखाई दे रही है ऑम दोनों आप दोनों को दो खुशकबरिया सूनाने वाले हैं खुशकबरी कैसे खुशकबरी राम ने बिजनस मैंजमिन्जमिंट飽 हों प्रस्ट क्ल और भाईया दूसरी खुशकबरी यह है कि लक्षमन पूलिस में साम इस्पेक्टर बन गया है तो बड़ा पिसर बन गया है तो आज में जो कुछ भी हूं आपकी वज़से हूं आपने मुझ जैसे लावारिस यतीम को एक नहीं जिंदगी दी है आप मुझे आशीरवाद कि मैं हर मुझरम को गिरफ़तार करके कानून के हवाले कर सकता हुआ है बढ़ा डाहि दो नहीड कर दोड़ा है लाया है प्रशांद कुमार और पी के कोब्रा गैंग के चिफ तुम्हारे पाच करोड के ही और तोनी का 5 करोड का मान जिस तरह मेरे कदमों में पड़ा हुआ है उसी तरह समझ लो तुम्हारी जिन्दगी भी मेरे कदमों में पड़ी हुई है अरे पीके ऐसी बच्कानी धंकियों से नहीं डरता है पीके तो जान हथेली पे लेकर घूमता और जो साला मौत है ना उसको अपनी उंगली परना चाहता है लेकिन इस वक्तोमारी माथ मेरी सिर्फ एक उंगली के इशारे का इंतजार कर रही है बताओ बदन में कितने सुराख चाहिए अरे हवाओं के चलने से पहाड़ों में सुराख नहीं होते वो देखो इस देख शाका डेख साला तेरी जिन्दगी इस वक्त हमारे कादमों है पड़ी है लेकिन हम तुझको मारेंगे नहीं क्या है कि मरने के बाद तुझको फॉरण चैन मिल जाएगा इसलिए हम तुमको जिन्दा रखेंगे ताकि हमेशा तुमको तड़कने की सजा तो मिलती रहे ये तो सब कोई जानता है कि दिवारों के कान होते हैं लेकिन दिवारों के पैर नहीं होते फिर बंद कमरे के अंदर टॉनी को माल पहुचाने की जो बात चीत हुई थी वो बात शाकाल तक कैसे पहुची वो गद्दार कौन है जिसना अंजाने में सांपों के पिटारे में अपना हाथ डाल दिया हम उस गद्दार को जानते हैं उसकी तस्वीर इन किताबों के पहले पन्ने पे छपी है जो थोड़ी दिर के बात उसके घर की दिवारों पे टंग जाएगी इससे पहले कि आप लोग उस गद्दार की तड़पती वी लाश यहां देखें हम चाहेंगे कि आप लोग उसकी तस्वीर देख लीजिए किताब को लिए किताब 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 आपकरते जीए मुद्ध से पना चेहरा देखकर पशीन आ गया पॉच्रमाप्ट जीए अभी तक मुझे को पता नहीं था कि खद्दार कौन है मुझे पता किजिए लेकिन अब पता लग गया तरुन कि खद्दार तुम हो मुझे पता किजिए मुझे पता किजिए अजारों नागों के जहर को निचोड़ने के बाद जो जहर बनता है उसे प्रशान्त कहते हुए तोबरा गैन का चीफ कोबरा लेडि़ीज एंड जेंट्रिमन वेलकम डू आर फंक्षन आज के फंक्षन की खास बात यह है कि आप लोग के टेविल पर टाश के पत्ते रखे हुए हैं जिसकी किसमत में हुकम का बास्टा निकलेगा उसको हमारे क्लब की सबसे खुबसूरत तांसर मिस रीजा के साथ डांस करने का मौका मिलेगा अब अपने अपने पते उठाइए और देखिए कौन वो खुश किसमत है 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 कर दो कर दो कर दो आपको आज़ दे देंगे पहलों में हम दिल को सन्हा तक रखेंगे ओय होई होई चोरी चोरी आप मेरे दिल में आए आपके लिए रखा है दिल जाए चोरी चोरी आना का जब दिल में आना है दिल के बदले आपको जब दिल दे जाना है चोरी चोरी आना क्या जब दिल में आना है दिल के बदले आपको जब दिल दे जाना है आपकी मनजूरी हो तो पिर क्या चाहिए दिल के बदले आप क्या लेंगे परमाईए वे वे चोरी चोरी आप मेरे दिल में आईए आपके लिए रखा है दिल में जाएए है जान साहिघा है मैं आपके लिए आपके लिए इस दिल मेरे एक खाब देखाता खाब में जिसको देखा को आप मुझे साता आज तक दिल में मेरे तिक खाप देखा था खाप में जिसको देखा वो आप जैसा था वो जो रचेहरा वो निली आखे सभी मिलती है आप से बाते वो जो रचेहरा दिल के बदले आप क्या लेंगे फर्माईए दिल के बदले आप क्या लेंगे फर्माईए दिल दिल जोड़ी जोड़ी आप मेरे दिल में आए आप के लिए रचा है दिल दे जाए कर दो कर दो कर दो दिल आना हो तो एक पल में आता है पास लौने को वर्ना जेवन लग जाता है दिल आना हो तो एक पल में आता है पास लौने को वर्ना जेवन लग जाता है नजर में पहली ये दिल खोना था हो गया जिससे यार हो ना था दिल के बदले आप क्या लेंगे परमाईए दिल के बदले आप क्या लेंगे परमाईए चोरी चोरी आप में दिल में आईए आप के लिए रखा है दिल ले जाए ओ चोरी चोरी आना क्या जब दिल में आना है दिल के बदले आप को जब दिल ले जाना है ओ चोरी चोरी आप में दिल में आईए आप के लिए रखा है दिल ले जाए आप की बदानी है हुआ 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 है कि आप अबीद्ध नहीं है जी यह मैंने सुचा के जाते जाते आपका ओटोग्राफ लेता जाओ यह प्लीज थैंक यू जानती है यह क्या है कागास का टुकड़ा जी नहीं यह कागास का टुकड़ा मेरी जिंदेगी का हिस्सा बन गया है हुआ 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 है हुआ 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 ह बाद कर दो कि अधियर कि अधियर यह कागस का तुकड़ा मेरी जंदीगी का हिस्सा बन गया है हेलो हेलो रिटा राम बोल राम राम कौन राम लाम भी भूल गी क्या बात है हमने कागस के टुकड़े से लेकर आस्मान की उचायों तक अपने प्यार का इजार किया और जिसके इजार किया उसके दिल पर असर तक नहीं कि अधियो जी मुझे नींद आ रही है क्यों आपको मेरी बाते लोरी की तरह सुनाई दे रही है मेरी जिंदेगी भर की नीन चुनाने के बाद आप चैन की नीन सोना चाहती है आप जैसे हसीनाओं का में सोना और हम जैसे मुस्टंडों का में जागना अलो हलो हलो लगता फोन परी सोगी आलो यू सिली फूल है किहा हूं हो और रहुत है कि और एक कैस्वान के सारे सितारे जमीन पर मुद्झ करण है जिंदगी यह अब कर दो कि कोई फाइदा नहीं है यार तुभी मुझे कोई रास्ता बता दे कि मैं अपने प्यार के शोलों से उसके दिल को पिखला सकूँ कि शोलों से नहीं बर्कुरदार शोले से शोले से हां मेरे लेला मजनु के 50 परसेंट शोले से आजा ताइबान! मैं आज से जप कर जाओंगा जान दे दूंगा हमेशा हमेशा के लिए उपर चला जाओंगा जानते हैं क्यों जो कि वोलर की जिसका नम जिसका नम रीटा है मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ और अगर इसने सब के सामने मेरे प्यार का इक्रार ना किया तो मैं सारी सोसाइटी के सामने सूसाइट कर लूंगा अरे साइबान ये पागल नहीं ये तो महबत की राह में शहीद होने वाला प्रेमीर अरे आप देख क्या रहें उसे रोकी ना रोकूं क्यूं आशिक का जनाजा है जरा धूम से निकले अरा जाता तो आप जाता तो अ बच्द है उसे बोलिए ना कि मैं असे प्यार करती हम अब इससे प्यार करती है जी रीटा जी यह तो इसका रोज का ड्रामा है कभी इस होटल में तो कभी उस होटल में रोज शहर का कोई ना कोई होटल इस तमाशे के लिए बुखी रहता है क्या मतलब? मतलब ये कि शराब की बोतल में थम्जप और पानी मिक्स और इसके मरने का ड्रामा फिक्स अब समझी लक्षमन मेरे भाई टारलिंग टू रिटा को समझा रहा है ना हाँ हाँ मैंने सब समझा दिया है लेकिन एक लोचा है लोचा? ये कह रही है ये तुझे इस जनम में नहीं लेकिन अगले जनम में ज़रूर मिलेंगे क्या? हाँ मेरे दोस्त अब तू कूच जा ताके कयामत तक तेरा नाम महुबत की किताब में अमर रहे हाला हर लंबू अपने आपको अमिता बच्चन समझता है अबे लक्षमे तू लक्षमे नाई दुष्मन है तू रामका लक्षमे ने रावन का विविशन है साले तुझे मैं बाद में देख लूँगा मैं रीटा मैं तुम से आखरी बार पूछ रहा हूँ कि तुम मेरे प्यार का इकरार करती हो के नाई नहीं बिलकुल नहीं थीक दोस्तों तो मैं जा रहा हूं इस दुनिया से ऐसी दुनिया मैं जहांपर मेरी आत्मा रीटा के प्यार के तलाश में भटकती रह даже उसके ड्राइंग रूम मैं उसके बैड़रूम में उसके बाट रूम में और उसके और साले लक्षमट तेरे को तो मैं लाइटरीन में देख लूँगा दोस्तों उपर जाने से पहले माद दस तक गिनूगा बाद में मुझे रोकने के कोशिट मत कर रहा है मुझे शूली पर चड़ा के पाचा बजा रहा है कर दो ती चार पाच छे ताड़े चेश रुख ले उसे बोल कि तू उसे प्यार करती है कि मैं पारो हूं और दास वाली पारो मेरा कहना मान ले रुख ले उसे कैदी तू से प्यार करती है क्या मुसीबत है क्या मुसीबत है क्या लेक्षमार्ड जल गई ना रिटा रिटा डालिंग मैं आँ मैं आरहा हूं मैं अंदर दी आरहा हूं आल लव यह रिटा डालिंग रिटा रिटा तुमने देखा तुम्हारे प्यारन शराप पीपी कर मेरे लिवर की नी मेरे दिल के टुकडे टुकडे हो गए और हर टुकडे पर सिर्फ एक ही नाम लिखा हुआ यह रिटा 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 रिता रिटा तुम्हार् सुभान अल्ला वारे उपर वाले बड़ी फुरसत से बनाया है तुने इस हसीन मुरत को जी में सपना हूँ है इससे खुबसूरत सपना तो मैंने पहले कभी नहीं देखा इंस्पेक्चर साप मेरे घर से कल रात को इस तरह की साथ सोने की चूरिया चोरी हो गए अजी चोरी त की ची मैं इसपाइन है ऩुछार नंग किसका जी चोर का चोर को तो मैंने डेखा हां नहीं क्या आखे है आखे ॏलिए का इस ती मैं तो समझ ता था के आप समझ जाएंगी में आपको क्या समझना चाहता हूँ सबगेर्ण क्या समझाना चाहता हूं समझें आप नहीं आपका पता गुलमोहर सिक्स्टीन लेक रोड तौली गंच अजी आपका पता तो यू होना चाहिए था पहरों की रानी महबत रोड प्रेम नगर अच्छा तो मैं चलू सिफ रिपोर्ट लेकर मत रह जाएगा चोर को पकड़ने की कशिछ कीजेगा किमस देली जी जो फेल नजर आते हैं बरबादी के आसार नजर आते हैं ऑई सपन देग ढISA है तूस आ जानता है क्या हर उसके क्या़ कर दिए नहीं कि आए थी हैं लिखाने रपट बहर मेरा दिल ले घ्र जटक जरा बीच में अटक और यह बता कि वह आई क्यों थी अरे उसकी तो सोने की साथ चूडिया चोडी हो गई थी लेकिन वो जो मेरा दिल चुरा कर ले गई आरे तो दिल की छोटा करता है यार चूडि काम करना? एक काम कर? नई चुड़िया खरीद की दे दे देखे वारे उल्लू. साथ नई सोने की चुड़िया खरीदे में रुपया दसाजार लग जाएगा? और कहां से लाउंगा? अबे अकल क्या नाथ हाला है. नई चुड़िया खरीदने के लिए कौन कह रहा है? चांदी का तो राथ जुडियों पर सोने का पानी चड़ा के तिका दे कुड आइडिया मार दे जोपुछ पुछने आए हैं जी नहीं मैं कुछ देने आया हूं अरे इतनी चल्दि आप चुडियां भी लिया चीज आपकी थी मगर चिंता मुझे हो गई और मेरे एक इसारे पर सारा प और जब मैं उनके सामने गया तो साब की बोलती बंद साब धड़ा धड़ सा चुगलने लगे लेकिन जो असली चोर था वो कुछ बताने को राजी नहीं था फिर मैं उसके करीब गया उसका हाथ पकड़ा और इसकी आखों में आखे डाल दी आपकी आखें इतनी खुपसूरत है जब आप देखती है तो ऐसा लगता है कि सीधे दिल में जाक रही है जी जी तो वो चोर मुझसे इतना डर गया कि फॉरां सारी चूडिया मेरे हावाले कर दी अगर आप चूडिया पहन के रखेंगी तो चोरी नहीं होंगी आपका रंग है जैसे दूद में सिंदूर मिला दिया गया हूँ है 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 नानी बुला रही है यह नानी जी को बुलाने का और कोई वक्त नी मिला कि आप फिर आएगा जुरूर आएगा अब तो आप ना भी बुलाएं तब भी मैं जरूरूरू रहूंगा यॉर वेलकम थैंक यू बाए बड़े खुश लग रहे हैं बालक द्रूव एस्क्यूज मी नमस्ते नमस्ते मैंने आपको पहचाना नहीं जी मैं जी मैं लक्षमन का दोस्त हूं राम मेरा मतलब एक इंस्पेक्टर लक्षमन लक्षमन यहां है क्या वो यहां आये थे अभी अभी गए है ओ अब आपकी तो चूडिया चोरी हो गई थी ना हां लेकिन आपके दोस्ते चोड को यू पकड़ा और यू चूडिया वापिस ला दी वाह सच मुझ बहुत स्मार्ट है यह स्मार्ट तो है बलके बहुत ही स्मार्ट है ऐसे का आदमी है लेकिन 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 क्या कितनी भोली और मासूम है आप कम से कम आपके साथ उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था नहीं करना चाहिए था नहीं ऐसी कोई बात नहीं है वैसे दिल उसका साफ है दिल उसका साफ है लेकिन अगर कोई साफ चीज में डाग पढ़ जाए तो कितना बुरा लगता है दाख? कैसा दाख? नहीं वैसे दाख तुचान में भी है और दाख क्या? शौक है लड़कियां पटा ही लेता है और एक बार लड़की पट जाए और उसे दिल भर जाए तो उसे अपनी जिंदिगी से ऐसे निकाल देता है जैसे दूद में से मखी इसका मतलब है वो दोके बाज है नहीं नहीं दोके बाज नहीं है दोके बाज तो भुजदिल होते और मेरा दोस्तों बहादूर है अब देखी ना कितनी हिम्मत से चान्दी की चूड़ियों पर सोने का पानी चड़ाकर आपको जो तिये गहा है वाँ कमाल है मिरे दोस्त damp तो प्रॉड है चीटर है एक शरीफ आदमी पर इस तरह के घिनोंे इंटाम लगाना ठीक नहीं है इस नॉट फैर देखिये साब उसकी नियत तो साफ है वो आपको फसाना चाहताा और कुछ तो आपको फसा चुका है और कुछ फिसा लेगा और इस फसा फसी के चक्र में जब आप पूरी तरह से फस जाएंगी तब आपको मॉलुम पढ़ेगा कि ये मामला फुस था उसके बाद कि उसके बाद आपको एक फोन आएगा और आपको यह खबर मिलेगी कि इंस्पेक्टर लक्षमन अस्पताल में बुरी हालत में तडब रहा है जैसे जल बीन मचली नृत्य बिन बिजली मर गया मर गया कैसे हैं आप अच्छा हो आप आ गई नहीं तो नहीं तो मेरी तो जान ही निकल जाती मगर आपकी हालत हुई कैसे अजी पूछिये मत कल रात उस चोर ने अपने दस साथियों के साथ मुझ अकेले पर हमला किया लेकिन मैंने परवा नहीं की मैं उन पर तूट पड़ा और गोलियों की बारिश में एक गोली मेरे सीने में आके लग गई आप खबराये मत सब ठीक हो Dep tomorrow quadrant मात्त्र के बने अएचमेरज नां नाम हैं दॉक्टर लोभू है मे बाप कर नाम दॉक्तर गोभू है मेरे बाप के बाप कर नाम डॉक्तर बो़ू है यह हंदुस्तान के सबसे मलशू श्रूशव दॉक्टर है इनका अपाइटमेंट चार साल पहले लेना पड़ता है आठ साल बच्चे आठ साल अभी कमसिल हो मगर नादान नहीं ये बच्चे मेरे पास आया इसने दस बाल्टी आसुब हाया और मुझे बताया कि लक्षमर मेरा लाव है उसकी जान बचा लो हमने का को बत नहीं बचे अगर तुमारे लिए वो लव है तो हमारे लिए कुश है हम उसकी जान जरूर बचाएंगे दरद होता है मालूम है दरद होता है बिल्कुल बालूम है होता है डॉक्टर लोबो होता है स्टुपिड इडिट हॉत मेरे बाप का नाम है मेरा नाम डॉक्टर लोबो है हम डॉक्टर नहीज़। जद्यू है जद्यूगर हम मुर्द को जिंदा बनाते और जिंदे को पूआ जाफ० बहुत दरद होता है कोई बात है बचे जब जिनदे की ही नहीं रेगी तो दर्थ के से रहेगा वैसे भी बुले काम का भूला नाथीज़ होता है अधिकर्स पूला क्या भी गखिए अधिन दुख शे आई यह लो आई और अब जे पेमी को अपरेशन करो बादे छोड़ा इव जोड़े खोड़े बजह ना करो एसे मोपक की या करेगी ना वाले वह ओ के छड़ी आरा था फ्ट गाँ कर दो जब है अ दो अ दो अ आप इंदे लख्ष्मण ना अ बेलक्शमृ साम आ आय अ आ अ कर दो कि इसना है ठाँ कि अजया हूँ है अजया है आपका हाथ लगते ही डखम थीक हो गया आपका हाथ है या मर्रम मेरा हाथ मर्रम नहीं बहल्न है अजया है अजया है कि तूमेरा भाई यह चिंड बोलो एवो लारे आठ आधि यह चिंडो अगर मैं तगारव नहीं हो डेरा दुश्मण रे तरी सपना कस अपना तोड़ने वाला हुआ हां हां भाई हुआ पहले मैंने तुछ अपना भाई बनाया दोस बनाया फिर तूजे ओलू बनाया मैंने तेवी पीट का इतना बड़ा, नहीं, इतना बड़ा, नहीं, इतना बड़ा चा को घुजर दिया रे, मैंने इंसानियत का मर्डर कर दिया रे, लो मत मेरे दोस्त, मेरे भड़काने पे तो गीता ने तुझे चपल मारा था, मेरे भड़काने पे तो तुझे सपला ने च अब जया पर है अब एक ही रास्ता है जया बहुँण है है जया एक है मर JACK जया ख्या है लाल, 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 ला कि इतने दोनों पास हम आते आते आगे इतने दोनों पास हम धीरे धीरे बन गए चाहत का हिसास हम आजा America कितना सुहाना दिल ये गाए प्यार का तराना कितना सुहाना दिल ये गाए क्या थातराना आते आते आगे इतने दोनों पास हम हीरे हीरे बन गए शाहत का हिसास हम आजा आजा हर समा कितना सुहाना दिल ये गाए प्यार का तराना हर समा कितना सुहाना दिल ये गाए प्यार का तराना कितना प्यार जीतने को दिल तेरा अरे स्वाँ सावार तो गुसा तेरा उतना प्यार जितना प्यार प्यार जीतने को दिल तेरा हमहर सौसा पार का जलते ये थो मैंने आखों में तेरा नाम हाथ को बन के भेजा मैंने त्यार भरा वैगा कुम्र बढ़ाते प्यार की देकर अपनी सास हम जीत जाएंगे त्यार मां एक नया इतिहास हम आजाए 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 हर समा कितना सुहाना दिल ये गाए प्यार का तराना हर समा कितना सुहाना दिल ये गाए प्यार का तराना हर समा कितना अजाइ तराना जुआ खराना अजाए अजाए उसलिए झाए दो दिलों के बीच में क्यूं आए ये संसार लगता है गोरी तेरा आचल भी दिवार दो दिलों के बीच में क्यूं आए ये संसार लगता है गोरी तेरा आचल भी दिवार जिन्दिगी का हर पल भी ते करते तेरी बाते तु ही रहे सामने जब जब खोलू आखे बनते बनते बन गए एक दूझे की आस हम हाई इक तुझे में करने लगे रब जितना विश्वास हम आजा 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 हाई वे समा कितना सुहाना दिल ये गाए प्यार का तराना हाई रतमा कितना सुहाना दिल ये गाए प्यार का तराना हाई रवाते आते आगे इतने दोनों पास हम धीरे धीरे बन गए चाहत का एसास हम आजा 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 क्या बात है जगर भाई बात बात पर दरा रहा है हो हां क्या करें भाई पिछले दिनों पुलिस का खत्रा कुछ ज्यादा था एर जगावर भाई तोहारे बीना धंदे में मज़ा ही ने आए मैं बहुत दिनों से तेरी तलाश में तहाँ तालाश और रेस्ट पर टेया क्रीफ परोब अप्रें, तर में रखेंगा है। झाल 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 वेल ड़न इस्पेक्टर लक्ष्पन तुम्ने जग्गा जैसे खतनाक मुझरम को पकड़ कर ये साबित कर दिया कि तुम हर मुझरम के लिए एक मौत का पैगाम हो आइम प्राउड आफि माइसान थैंक्यू सर्ण अब मैं तुम्हें बहुत तुम्हें जानते हैं कि इस गैंग के चीफ को आज तक किसी ने देखा नहीं लेकिन हम इतना जानते हैं कि इस गैंग के हर आदमी के बाए हाथ पर कोब्रा का निशान है मुझे उमेद है कि तुम इस गैंग का नाम और निशान मिटा दोगो मैं अपनी तरफ से फूरी कोशिश करूंगा सर बेस्ता अफलाग थैंक्यू सर्ड वाव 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 वेरी गर्ड आज से तुम कोब्रा गैंग की मेंबर बन गई हो यस सर्ड लीना कोब्र को खतम करने का काम इंस्पेक्टर लक्षमन को मिला लेकिन उस बेचारे को यह मालूम नहीं कि उसका भाई प्रशानत ही कोब्रा गैंग का चीफ है वह इसी उसे अंधेरे से उजाले में लाने का काम लेना करेगी ताकि घर के चिराग से घर में आग लग जाए इंस्पेक्टर लक्षमन है तुम्हारी वर्दी में बहुत जल्द एक सीतारा और चमकने वाला है कौन बोल रहें आप तुम्हारा शुभचिन तक आपका नाम क्या है नाम से नहीं काम से वास्ता रखो प्यारे नीना वो लड़की है जो तुम्हें कोब्रा गैंग के चिफ क्लिध को कुब्रा गैंग को नहीं जानती तो ये क्या है बताओ च्व कोण है ये मैं किसी चीफ को नहीं जानती हुए और जानती हूं कि आज रात को 12 वजे जॉन नाम का एक स्मगलर कोबरा गैंग के चीफ को डैन पर मिलने वाला है जोए निय। Mr. John, you are under arrest. बरा बट चुके है, John अब तक नहीं आया. जान आ चुका है हीरे टोपी में हैं और सदकड़ियां मेरे हाथ में अगर अपनी जगह से कोई एक इंच भी हिला तो इस पिस्टॉल की सारी गोलियां उसके सीने में दाग दूगा अजी जग़ियां जगा क्वेख़ इंच झाल की सारी वाल इंसपेक्टर लक्ष्वन, तुम एक चक्री व्हें फज कयोे हो ऑर दूसरी तरफ है तुमारे भाई का इसान जो तुम पर कर्ष बनकर उढ़ा है हलो इंसपेक्टर लक्ष्वन आज शाम साद्बजे पुराने खंडर में पचास लाग की सोने का सवदा होने वाला है गौन बोलों या अप गौन बोलों इग गौन बोलों इस हुआ हुआ कर दो, मैं दीवानी, दीवानी, मैं तच्छरं तिरे दीवानी दीवानी, दीवानी, मैं तच्छरं तिरे दीवानी रात है जमान, खाया चो कहा, रात है जमान दीवानी, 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 मैं तच्छरं तिरे दीवानी मैं के जमानी, जैसे रात रानी, तेरे सामने, तेरी हाथों की रानी हम है के जवानी, जैसे रात रानी, तेरे सामने, तेरी हाथों की रानी एक तुम, एक हम, त्याहिका मोचम, होने दो संगम भूहाँ देखने बाला ना कोई करनो मन मानी, दीवानी, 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 मैं तो शरं तिरे दीवानी हुआ अर्णाव तार्णाव कर दंद तब दो भागो फिर दोसे बाँ, कर दोची अ कर दोफे है... जो अ कर दोफे हैं... प्रूपने हैं... प्रूब्स कर दो खो लिए चाल छिए गरी था उखे हैं... तिरे भी ना जानी, जले संदगानी, अब ये पुछा ना पाए बादलों का पाणी हो तेरे बिना जानी जले जन्द गानी आगे ये कुछ हो ना पाए बादरों का फानी आगे चलाएगे जब तुझे पाएगे सब कुछ पाएगे तुझे पाएगे। एक दू ही अपना लाग दुनिया बेदानी दीवानी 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 रात है जमान खुया तु कहाँ रात है जमान खोया सू कहा, रकम रकम आउना, तकम तकम चाना, रकम रकम आउना, तकम तकम जाना दीवाने, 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 मैं तो सरंकर दीवाने आला, आला, जाला तुम वहां से अचानक क्यों चले आए, आखिर तुम्हे हो क्या गया है, तुम हर पल, हर लम्हा, मुझसे दूर होती जा रहे हो सपना, मुझे जिन्दगी ने ऐसे दो राय पर खड़ा कर दिया है जहां पर रौष्णी तो है, अगर रास्ता दिखाई नहीं दे रहा, इसकी वजे? कोबरा गैंग, जिसको पकड़ने का काम मुझे दिया गया है क्या उनके बारे में तुम्हें कुछ बताने चल सका? सब पता है, उनके अड़े कहा है, उनका चीफ कौन है तो फिर उने पकड़के खानों के अपाले क्यों नहीं कर देते? सपना, अगर किसी प्रेमी ने अपनी महभूबा को जिसम बेचते हुए देख लिया, जिसे वो देवी समझता था, तो उसका क्या हाल होगा? उसे बहुत दूख होगा, तब उसे क्या करना चाहिए? उसे भूल जाना चाहिए कि वो उसकी महभूबा है, और उसे सजा देनी चाहिए और अगर वो महभूबा की जगह, माह हो तो तुम भी जवाब देने से मजबूर हो गई ना? कि शम्षान में पड़े हुई लाश अपनी चिता में हाग नहीं लगा सकती है कि अच्छान हमारे लिए खत्रा बन चुका है, वो हमारे गले में फांसी का फंदा भी डिलवा सकता है कि लक्षमन हमारा भाई है कि वो हमारे लिए खत्रा कभी नी बन सकता है मगर वो एक पुलीस officer है हमारे लिए खत्रा बन सकता है लेकिन यह मत भूलो कि पहले वो हमारा भाई है और बाद में पुलीस officer कि पुलीस वाले तो अपने बाप को भी नहीं पहचानते, Sir और यह तो आपका सगर भाई भी नहीं है वागवास मत करो क्या कहना चाहता हो बोलो सिर्फ यही कि कोब्रा गैंग की कानून को आपने मनाया है आप ही उसे तोड़ देंगे कान सा कानून कि जब भी किसी पुलिस वाले को हमारे गैंग के बारे में पता लग जाए उसे खत्म कर दिया जाता है लक्समन को भी खत्म कर देना चाहिए सर चाहिए कानून हम बनाते हैं उसको तोड़ने का अधिकार भी सर्फ मुझ को है एक बात याद रखना आज के बाद ऐसा कोई आईडिया भी अगर तुम्हारे दिमाग में आया ना तो मुझ से बुड़ा कोई नहीं होगा है है हम जानते हैं कि तुम हमसे नफरत करने लगे हो काश मैं आपसे नफरत कर सकता नफरत ना सही लेकिन अब मुखबत में पहले वैली गर्मी भी तो नहीं है तब ही तो एक इंस्पेक्टर के बदन पर उसकी वर्दी रखी रह गई थी और वो पिकल गया था और मैंने चा कर ले कफन बन जाए मेरे गैंग के कुछ लोग तुम्हें खत्म कर दना चाहते हैं पता ने कौन कब तुम पर वार कर बैठे मेरा सुझाओ यह है कि तुम अपने यहां से ट्रांसफर करा के कहीं और चले जा और एक नई जिए जिए मुझे अपनी जिए और वजूद से अच्छा बुरा तोलने के तराजु को जिसने भी पकड़ा वह जंदीकी भर दुख तोलता रहा अगर वो तराजु तुम अपने हाथ में पक्ड़ना चाहते हो तो कारून की देवी के तरह प्नी आखो पत्टी बादो ताकि अच्छा बुरा पापन्ड बन कुछ भी आज तक प्रशांद कुमार ने किसी को रिश्वत नहीं दी है वो अपने छोटे भाई को एक नई जिन्दगी देना चाहरा है अगर आप मुझे नई जिन्दगी देना चाहते हैं तो अपने आपको कानून के हावाले कर दीजे लगता है इंस्पेक्टर बात करने लगा तो इ जिन्दगी में हारना नहीं सीखा है और मैंने मौत से तरना नहीं सीखा है अग्षमान प्र कहता हूं जिट छोड़ दो और रुपे रख लोगे रुपेया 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 पाप से कमाय हुए जिन रुपों की धेर पे आप बैठे हैं न वो एक दिन तो यह उसके जिन्दगी के आखर ही गलती हुए पारवती आगे तू क्या हुआ है लक्षमान ने यह शहर छोड़ों के जाने से इंकार कर दिया है इंकार पर दिया क्यों इसलिए कि अब वो एक बहुत बड़ा पुलीस ऑफसर बन गया है हां फर्जीमान और जमीर की बाते करने लगा है मुझे गिरफतार ना करके वो मेरे हैसानों के कीमत चुकाने के कोशिश कर रहा है तुमने तुमने उसे अच्छी तरह समझाया क्यों बहुत समझाया मगर वह समझे तब तो मैंने उसे हाथ कहा यह रूपे लो और किसी और शहर चले जाओ उसने क्या जवाब दिया मालूमें कहने लगा कि आप मुझे रिश्वत देने के कोशिश कर मैं अपने भाई को रिश्वत दूगा मैंने उसमें और राम मेरत कर भी कि अगर उसने मेरी तरह गरीबी देखी होती तो आज वो मुझे इस तरह बात करें कि हम्मत नहीं करता है कि खर कोई बात कि उसकी जो इच्छाओ जो मर्जी हो करें ने कि मैं अखना अफास बुरा करें लाक्षमान के जिंदगी पर किसी तरह की आज नहीं आने दूना और कल यवखिल को बुला कर अपनी सारी जमीन जैधार और कारोबार लाम के नाम ट्रांस पर कर दोगत है लक्षमान लक्षमान अब होई लगशमान कि अब हो इसपेक्टर के बच्चे काम मर गया अब साल क्या बात है आज तू बहुत खुशना दा रहें तू नहीं आप बोलो आप अब मैं राम नहीं रहा अब मैं राम कुमार सहाब हो गया हूं यूसी भाइया ने मुझे अपनी हर कंपनी का चेर्मैन मना दिया है कितना खुश्चिसमत हुगा जो मुझे इसा भाई मिला जो एक मामूली कुली से अपनी महनत इमानदारी और सच्चाई के बलबूते पर आज क्या से क्या बन किया भगवान को मैंने साक्षात तो नहीं देखा अगर लगता है वो मेरे भाईया जैसा ही होगा अगर अन्जाने में कोई किसी को भगवान मान भी ले तो क्या उसकी वकात नहीं बदलती क्या बतलब क्या कहना चाहता तू यही के भाईया ने इमानदारी सच्चाई और मेहनत के बल पर नहीं बलके उनका हून करके सारी दौलत कमाई है और तुम जिन कंपनियों के चैर्मेन बन गया हो ना उनकी बुनियादें बेगुनाओं के लाशों पर लखी है और वो वो पसीने टपकाने वाला कूली आज भी कूली है लेकिन फर्क सिर्फ यह है कि अब वो समान नहीं पाप का बोज उठाता है जिसे तुम भगवान समझते हो भगवान नहीं स्मगलर है कातिल है चोड है जिस जबान से तुने भाईया का नमक खाया उसी जबान से तुने भाईया को काली दी तेरी जबान कट के गिर क्यों नहीं गई इसलिए इसलिए कि सच पूलने से जबान कटती नहीं बलके जबान की ताकत और बढ़ जाती है और राम, जिस नमक की तू बात कर रहा है न, उसी नमक ने इन हाथों और उनकी करदन के पीछ एक दिवार खड़ी कर दी है, परना, परना मेरा फर्स उनकी करदन को पांसी का बंदा बना कर कश चुका होता अगर ये सच है, कि मेरा भगवान जैसा भाई चोर है, स्मगलर है, और उसके हाथ खुन से रंगे हुए हैं, तो मैं अपने भगवान के हाथ काट कर ठेक दूँगा ताके वो दुबारा पाप का बोज उठाने वाला कुली न बन सके और अगर ये जूट निकला लक्षमन, तो आज के बाद राम तेरे लिए रावन बन जाएगा, यहाद रखना राम, है क्या हो गया तुझे, क्या बात है या नहीं, कुछ भी नहीं लगता है तो मुस्से कुछ चुपा रहा है, बताना क्या बात है नहीं, यहीं कुछ आगे के बारे में सोच रहा था क्या यही, कहीं तु बड़ा आदमी बनकर, मुझसे दूर तो नहीं हो जाएगा भूल तो नहीं जाएगा बद, ऐसा कभी हो सकता है क्या अरे तू तो हमेशा मेरे साथ रहेगा यहाँ, मेरे दिल में तुझे कैसे बताओ राम के भाईया की असलियत क्या है तुम कहोगे कि यह तुम्हारा इस्तिफा है लेकिन मैं कहूँगा कि एक ऐसी चिता है जिसके शब्दों के ऊपर एक बहादूर पुलिस ओफिसर की लाज शक्ती है एक ऐसा पुलिस ओफिसर जिसने वर्दी पहनते वक्त अपने फर्ज को निभाने की कसम खाई थी अपने फर्ज को निभाने के लिए मैं अपने खून का एक एक कत्रा कुर्बान कर सकता हूँ सर लेकिन लेकिन मेरी एक मजबूरी है मजबूरी कैसी मजबूरी फर्ज को पूरा करने के लिए कोई मजबूरी नहीं होती फर्ज की खातिर बाप अपने बेटे को त्याग देता है फर्ज की खातिर पत्नी अपने पती को त्याग देती है फर्ज की खातिर भाई भाई का खून कर देता है और इसी लोगों का नाम इतिहास में अमर हो जाता है आओ मेरे साथ यह जो लड़का यहां बंध है इसका नाम है दीपक चोरी स्मगलिंग डगेटी की हर किताब पर इसका नाम लिखा होता था आज यहां यह साथ साल की कैद काट रहा है जनते हुए कौन है यह मेरा बेटा है तुम दुश्मन के आदमी यहां कहीं मौट ढूनने तो नहीं आये जिसके पीछे मौट पड़ी हो शाकाल सहाब हो तो जिन्दगी ढूनता है बेवकूफ हो तुम जो जिन्दगी ढूनने मौट के व्यापारी के पास आये हो बेवकूफ होते हैं वो जो दुश्मन के दुश्मन को दोस्त नहीं बनाते मतलब मतलब पीके का भाई इंस्पेक्टर लक्ष्मन हमें सूली पर चड़ा देना चाहता है और दूसरी तरह पीके जो भाई के मोहबत में तुम लोगों की बली देना चाहता है हां वो भी मेरा दुश्मन है जिसके थपड़ की गून को मैं उसकी मौत की चीख में गुम कर देना चाहता हूं फिर देर किस बात की हैं शाकाल ढाल बनकर तुमारी रक्षा करेगा मार दो उनको फिर नसर तुम फासी के फंदे से बच जाओगे बल्कि कोब्रा गैंके चिफ भी बनोगे कोब्रा गैंके चिफ कि तो हमेशा से मेरा खाब रहा एक शकल से लेकिन ऐसे खाब हमेशा लाशों के धेर पर सजाए जाते हैं दुर्जन केक यां पर रखो और फूल मैं क्या सोच रहा हूं कि जनम दिन के शुम मौके पर इन दोनों की मंगनी का ऐलान कर दो अरे वा यह तो तुमने बहुत अच्छा सोचा है जनम दिन के मौके पर इससे अच्छा तो बहुत उन लोग लिए हुई नहीं सकता हालो इसाप मुझे अभी ख़ब मिली है कि इंस् कि मैं आसा नहीं होने कि मैं आसा नहीं होने कि पार्वति तुम सरा यहां समालो मैं अपी आता हूं वैल डैन मैं बॉय वैल डैन अब तुम जल्दी से हमारे आदमियों के साथ डायमंड हरबर पहुंचाओ अब दुर्जन इन दोनों को खतम करेगा और हम दुर्जन को और उसके बाद जुर्म की इस काली दुनिया के बेताज बादशाह हम बनेंगे हम प्राइन प्राईन अच जब टाय कुछर्ड़ कर outline झीकरड़ के छें चाय को जाद़ा ग्राइन अबादम्गն प्रफब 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 है गी न तिर एंड ही पस्मामारी गोत को अी एंड हो घाहता है जब मैं और हम पस्ल।क के और गहते मैं कि अ भुड़। उज़ो! जज़ो! लं़ो! झाँ! झाल झाल कर दोंगर कर दोंगर और वो बचला हुआ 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 ह झाल जड़्याजड जिक अपनने सक्कान अकान घुकाने たए फॉकत अ competition जएएई! दो बिशी क्योंगित पूल दो बिशी म्योंगित भाया हुआो एक दिन तुम्हीने कहा था ना शेहर चोड़ दो आज आज मैं दुनिया ही छोड़ कि अगर तुछे दूर जाने के लिए नहीं कहा था अगले तेरे आगे तो जिन्दगी पढ़िया चीने की अच्छा होता मुझे मौत आगे होती लेकिन तेरी मौत तेरी मौत मेरी जिन्दगी सबसे बड़ी हार है यहार में कभी बर्दाश्ट नहीं कर सकता यहार में कभी बर्दाश्ट नहीं कर सकता पूर बोरे चौटे ख़डोगे, E ऊस दिन मे फिर इसे दिन sled 2016 एक एक ज़न तो तुमने भी जडं़े जो प्या, वाता करो वाता करो तूसरा STEM बे ढुोगे वाता करो भë या मत... अच्छे लोज साथ बच गया अभी तक भहिया निया है और आज वो इंस्पेटर साथ भी गाया है इतने तारे महमान सब हुआ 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 है एक लोज में संगे हुआ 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 है हुआ है यह सब कर दोर गार है हुआ हुआ है क्यों आगार के बुश्मनंहें इसके जयान लेली है जाने देंगे जाने लेंगे हम यारा के वास्ते जान देंगे जाने लेंगे हम यारा के वास्ते मौत जुदा कर सकती है बस अब तो अपने नास्ते एक ने कही दुझे मानी यारा के यारा के लेंगेंगी कोben है लगस्मान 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 कर दोस्त तुम्हें छोड़कर कहां चला गया था अब मैं वापस आगया हूं मुझसे वादा कर अब तुम्हें छोड़कर कभी नहीं जाएगा कर दो कर दो तुम्हें मैं इस जगह रोज आती हूं जहां मेरी दुनिया उचुड़ी थी हां सब कुछ खातम हो गया है लक्षमन के बगर जिंदगी की कोई माइने नहीं लिए मगर मैं छोड़ूगा ने उन कातलों को जिन्हों ने तुमें स्वागन बनने से पहले ही विद्वा बना दिया क्या तुम कातलों का जानते हो जानता होता तो अब तक मैं उसके खून से आस्मान के नीले रंग को लाल कर देता एक बार लक्षमन ने कहा था कि वो किसी कोप्रा कि असलियत जान किया है कहीं ऐसा तो नहीं की कोप्रा कैंग नहीं कोप्रा कैंग नहीं कोप्रा कैंग को आज जानते हो इस तज़्वीर की कीमत क्या होगी इसकी निचों दसकरोड दसकरोड मैं कीमत सिब तलवार की नहीं तलवार की भार की होती है कि प्रशान का भाई राम पागलों की तरह लक्षुमन के कातिल को ढून रहा है जब वो इस तस्वीर को देखेगा देखती इस पर छपट पड़ेगा तब हम प्रशान से उसके पागलपन की किमत निचोड लेंगे तस करोड कोगरा गैंग के इसी आदमी ने मेरे दोस्कों मुस्त चीना है और अब मैं इसकी जिन्दगी से चीन लूगा नहीं राम नहीं तो मैंसा कुछ भी लेकर होगे मैंने लक्षमन की लाश पर सौगंद खाई हो बहिए कि मैं उसके गातिल को नहीं छोड़ूँगा राम तुम पा पागल हो गया हूँ लक्षमन की यहाद और उसकी जुनाई ने मुझे पागल कर दिया है हर अब मेरा यह पागल पन उसके कातिल की चिता बन जाएगा नहीं राम नहीं मैं तरी इन हादों को नहीं रंग में दूंग है आज तक मैंने तुम्हरे किसी बात का इंकार में किया मगर आज पहली बार इंटकाम की आग में चलता तुम्हारा यह भाई तुम्हारी बात मनें जिंकार करता है इस वक्त तुम खा जा रहे हूँ लक्षमन के हत्यारे को खत्म करने है लक्षमन के हत्यारे है हाँ हमारे गैंग एक आदमी ने शाकाल से मिलकर लक्षमन का खून कर दिया और इस बात को पता राम को चल गया तब से उपागलों के भाति उसे खोज रहा है इससे पहले कि राम लग्षमन के हत्यारे के हत्या कर मैं आपने जीते जी राम को हत्यारा नहीं बने कितने कठोर हो गयो तुम इतना खुन खरबा हो और तुम पिर सुई खाब नहीं मैं तुम्हें और ये वाप करने नहीं दूगी मैं तुम्हेरे पाउप अठी हूँ छोड़ दूए सब पारवती ऐसा मत करो मेरे पाउमे जंज हुआ है दुम्हें जह दूद्धर राम लक्षमीन की अधियार का पता चल गया है कौन है वो कहा मिलेगा होटिल पैराडाइस में है होटिल पैरडाइस में है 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 हूटल पैरडोईस है अ है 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 अ Mark है है झाल झाल कि लारां लुप्यार जाकी ये बाजी आखरी बाजी खेलेंगे हम सिंदा हुआ तु फिर से हमने मर गर हम जन्या से आज उठ जाएगा दुश्मन तेरा मेरे दोस्त मेरे दोस्त मेरे दोस्त तेरी कसम तेरी कसम जाकी ये बाजी आखरी बाजी हेलेंगे हम जन्दा हुआ तु फिर से हम मेरे दोस्त मेरे दोस्त मेरे दोस्त तेरी कसम तेरी कसम जाकी ये बाजी आखरी बाजी खेलेंगे हम कर दोस्त अज़ देखनी थी तुझ को दुनिया की हर बहार तु चल दिया भी से हमें करके बेठरा जब तत ना तेरी मौत का बतला छुकाएंगे दुश्मन तो क्या है फुद को मात करना पाएंगे दुनिया से आज उठ जाएगा दुश्मन तेरा मिरबो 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 तेरी कसम, तेरी कसम जांकि ये बाजिया तेरी बाजी खेलेंगे हम करेंगे लाएंगे झाल झाल दिल बनके धड़कती है सीने में तेरी याद हर सांस बन गई है तेरी आद में परियाद तो छुप हुआ तो क्या हुआ जवाद देंगे हम तेरे खून के हर कत्रे का ये साह लेंगे हम दुनिया से आज उठ जाएगा दुश्मन तेरा मेरे दोस्त मेरे पर तेरी कसम तेरी कसम जाकी ये बाजी आखरी बाजी खेलेंगे हम जिन्दा हुआ तू फिर से हम में मर गए हम दुनिया से आज उठ जाएगा दुश्मन तेरा मेरे दोस्त मेरे पर तेरी कसम तेरी कसम जास मेरे पर तेरी कसम यहाँ टो, यहाँ टॉँ प्रॉट को झाल रांतों झाले कर दो अधे हुआ नहाँ झाले। झाल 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 पहुआरा आयाता टागि फट увер झाल पार भार भार! झाल झाल अलो प्रशान कुमार मुझे मालूम है तुम्हारे दिल पर चाकू चल रहे होंगे लेकिन जरा सोचो जब राम को फासी होगी तब तुन्हें कैसा लगेगा राम के जिन्दगी की कीमत तस करोड जो कल तुम भूद घाट पर आके लिया कर दोगे और याद रखो तुमने हमसे चाला की करने की कोशिश की या अपने पिल्लों को साथ लाए तो तुम्हारे भाई की जिन्दगी का सूरज हमेशा के लिए डूप जाएगा समझे करेखा करेखा कर दिए जाड़ कर दिए वार, कर दो एक जाड़ ताटारा यार जिल कर दिए यार भारा यार्व पारा यार कर दाना इन वारा ताकि तुम अपने बाल तु कुद्टों के साथ आओगे। इसलिए मैंने अपने आदमियों से कह दिया था कि तुम पर बोली चलाए। ताकि सब अपने अपने बिल से बाहर आ जाए। अब अगर तुम अपने भाई की जिन्दगी की सलामत ही चाहते हो तो अखेले सामने की मोटर बोट से प्रिंसे जेटी को पचाओ रहा है। जिस तरह साब बीन की आवाज पर नाशता है उसी तरह तुम आज मेरे इंशारे पर नाच रहे हो प्रशाद गुमार। रेड वैली का फासला 25 किलोमेटर है और वक्त है सिर्फ 15 मिनिट। पंद्रे मिनिट के बाद वीडियो के ऐसे एक पॉली स्टेशन पहुंच जाएगा। तुमारे लिए सामने सफी तरह की एमबसेडर कार खड़ी है। कि वाह। कि प्रशाद आज से ठीक 15 साल पहले आज ही के दिन इसी जगे पर तुमने मेरा माल लूटा था पीके और आज तुम उसे सूथ समय लवटाने आज अरे पंद्रह साल पहले जो तेरा अंजाम हुआ था ना आज उसी को दोराने आया मरने से पहले कुछ लोगों को चीखने की आदत होती है लेकिन मैं उसका बुरा नहीं मानता है अब रूपिया मेरे हवाले कर दो कि अज़े तुम्हारा कफन है लेकिन इसमें दफन मैं तुम्हें करूंगा क्या शाकाल अरे तेरी गोलियां अपने बुलेट प्रूफ जैकर से टगरा के लॉट गई तुने हम पर गोली चलाई ना हम गिर गया तुम समझा साला हम मर गया है लेकिन शाकाल हेलिकॉप्टर में बैटे मेरे आदमी ने तुम्हारे इस खूनी कारणामे की तस्वीर वीडियो कैमरे में उतार लिए अब ऐसा है इस कैसड़ को अदालत में पेश करने पर अदालत फॉर अदिम्हार मान लेगी कि मैं मर चुका हूं और मेरा खून तुम ने किया है लेकिन पीके तुम भूल गया हो कि तुम अभी तक जिन्दा हो जिन्दा हो यह तो सिफ तुम जानते हो शाकाल, अदालत तो वही मानेगा जो कैसट दिखाएगा उनको, अरे हम तो कई भी छुप जाएगा, उस वक्त बहार निकलेगा बेटा, जब तुम्हारा गर्दन फासी के फंदे में कसके तोड़ दिया जाएगा, अब इस शराफा से देता है कैस अरे क्या करें हो, पागल हो गए हो तुम हट जानते नहीं इसने क्या किया है, यह खुन ही बन गया है, इसने सिर्फ लक्षमत कहते हैं यह खुन नहीं किया, बगि मेरी जिंदगी भर के तुम्हासा का खुन कर दिया, मैं इसे छोड़ूगा ने, आप भले ही मुझे जान से कि मैं कोबरा ग्यांग के चीफ के खुन से अपने माथे पर तिलख लगाँगा, अरे तुम कहा जा रहे हो, हलो, राम, हाँ बोल रहा हूँ, कोबरा ग्यांग के चीफ तक पहुंचने की सीड़ी का नाम है लीना, वो आज शाम को चार बजे जेल से छुटने वाली है, उसके बाए हाथ पर कोगरा का निशान है, कुछने माप एक भर कोगरा को बाए हुआ है, वो बाए हुआ है, वो जा अबे बाए हुआ है, वो इदे से अइहा है, कि आप उनल्की अजो यह चैनल वोकित है आपकोराइ बॉचा आका कि आपकोरी भाइज एक पाट जो हुआ है बाट तो बोल वह तर आते शोचा जो लो जाए त्टेश मत तुझा जो लुगा झाइन है यह कोपरा काओंक आथ मैं साराम दाधे को चोड़ाओना निए भया-कोड बाद Wherever POL मैं सारामद है को चोड़ाओना निए भया-माई यते जानते बाडना लणगा भयाओन भया एइ कि अब अब परिया है है कि अब और आजिए कि अब अब कि कि मैं या कोबरा ज्यान के चीव आप है यानिके लक्षमन के कातिल भी आप है नहीं नहीं राम ये लक्षमन के कातिल नहीं है नहीं भावी ये लक्षमन के कातिल है ये लक्षमन के कातिल है इन्हीं क्योंने से लक्षमन माला गया उसका कातिल कोई भी हो वागर उसके मौत के जिम्मदार ये है हाँ मैं ही उसकी मौत का जिम्हदार हूँ उठाव बंदू और कर दो मेरा सीना चल में और मेरे खुन से अपने माते पतिल्ग लगा कर उस कसम को पूरा करो जो तुमने लक्षमन की चिता पर खाई थी तेरी कसम भी पूरी हो जाएगी और मेरे पापो का प्राशित में हो जाएगा चा झाल्ग झाल्गली चाल्गली जाल्गली और मेरे यह लीना की जान लेनी की कीमत जो किसी को मेरा नाम बताने के लिए जिन्दाई नहीं रही और यह राम को पीके की असलियत बताने की कीमत जिसकी वजह से राम की दिल में उसके लिए नफरत का जहर भर गया और यह राम की लाश को शम्षान में जलाने की कीमत की कुमत थेली कि राम से दुखनी की वज़े है तुमारी मुझे से gi दोस्ती क्या मतलब मतलब रामी तुमारे भाई का गपिल है काम मेरे भाय का कापिल पीके का भाई राम अब मैं प्लिपिस्ट तौल के हर गोली पर पीके के खानदान का नाम मिद्दूंगा इस इंतकाम की जंग में शाकाल तुम्हारे साथ है कुबरा जयन के चीफ और यानि कल लक्ष्मन के कादिल लेंह। इनकोर के कातिर है इनкі क्योरे से लक्षपन कातिर गया उसका कातिर कोई भी हो नैलाण उसके मौत के जिम Parr pac उसका कादिर कोई προ Cat के जिम्दार यह है क्या हुआ ऐसे क्यों करहे हो है यह सब क्या होगे है सब गुच एक मैं मैं राम को वापच लियाओंगी नहीं हाँ राम अब कभी वापस नहीं आगा परवाती है मैं अपने भाई को अच्छी तरह जानता हूं उसने मेरे तस्वीर पर गोली चुला कर इस बात को सावित कर दिया क्यों मुझसे कितनी नफरत करता है वो जरूर वापस आएगा मैंने उसे पाल पोजकर बढ़ा किया है वो मेरी बात कभी नहीं चल सकता लेकिन लेकिन उसके पहले तुम्हें वच्छन देना होगा बोलो तुम्हें बाप का रस्ता हमेशा के लिए छोड़ दोगी पारवती मैं तुम्हें वच्छन देता हूं मैं अपने भाई के लिए सब कुछ छोड़ दोगा तुम्हें सिर्फ मेरे पास लिए किसी वितर मेरे पास लिए लियाओं यूसे तुम घर लोट जाओ किस घर की बाद कर रहे हैं जिसकी सब उमीदें सब आशाएं तुम पर हैं नहीं रिटा मेरे लिए वो घर नहीं उसकी तीवारों से मुझे पाप की कमाई की बू आती है ऐसी बाते नहीं करते रहा क्या खून का रिष्टे कभी तूट सकता है बाबी रिष्टे सिर्फ खून से ही नहीं वा करते तुम्हारा मेरा खून का कोई रिष्टा नहीं मगर इसका मतलब यह तो नहीं कि तुम मेरी माज ऐसी नहीं हो और जिस खून की तुम बात कर रही हो ना भाईया अगर मेरे तेरे भाया बिलकुल टूट से गए हैं, अगर मैं वक्त पढ़ना पॉस्ती, तू पता नहीं हो क्या कर बैठते हैं, तू घर वापस चल रहा हूं, तू नहीं जानता, तेरे भाया तूसे कितना प्यार करते हैं, प्यार मैं भी बहुत करता हूं से, मगर इसके सारे बतन पर ख किश्मन के खून के दबबे पड़े हूं, कैसे कर देने भूस्ती, तू शैप ची कह रहा हूं, लेकिन, लेकिन तेरे भाया हमेशा ऐसे नहीं थे, जमाना ने उन्हें अच्छा आत्मी रहने नहीं दिया, हम दोनों को बचाने के लिए उनको ये रस्ता अपना ना पड़ा, तुझी सुखी देखने के लिए, वो कुछ भी कर सकते हैं, वो ये भी भूल जाते हैं, क्या उनके लिए अच्छा है, क्या बुरा, इंसान की जरूरतें उसकी जिन्दगी से बढ़कर नहीं होती, और अपनों की प्यार में अंधा होकर गलत रास्ता इक्तियार कर लेने का मतलब मेरी समझ में नहीं आता, भावी, मैं ये सब कुछ नहीं जनती, मैं, मैं तुसे भीक मंगती हूँ, तु घर वापस चल, भावी, मांगना है तो मेरे जिसन से खून काय के कत्रा मंग लो, मैं उसे निचोड़कर तुमारे चरन दो दूँगा लेकिन, मैं उस घर में दुबारा नहीं आ सकता, क्यों, क्यों नह सकते हैं तु अगर अचानक नीन टूट जाए, तो क्या वो सपन दुबारा देखा जा सकता है, भावी, नहीं ना, मेरा सपन भी टूट चुका है, नहीं राम, अभी, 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 अभी बावी तुझे घर वापस लेकर जाओंगी मरने से पहले मैं तुरा करना चाहती हूँ नहीं आइसा मत को आइसा मत को भावी तुम्हारा वादा पुरा होगा और तुम्हें कुछ नहीं होगा भावी तुम्हारा गली, कया चला घर से दूसरा है। जला ख़चाते है चला चला करो बंप दूसरा है। वह आप तक आया नहीं? आजयाएंगे ऑभी अभी आजयाए यह आजयाए। मन, मन डॉक्टर नहीं राम मेरी सासे दूप रही है काश इदो ती सासे उनके बाहों में आख शहएद वाख है जा बुला आख भाया राम तू आ गया मैं जानदा था तू घर लोटके मेरे पास वापा बस दुरूर आएगा चल आज मुझे चूकर तू कसम खा कि आज के बाद तू कभी हमें छोड़के नहीं जाएगा कसम खा कि यह थे थे आठों क्या बास वन क्या हूब वट्रया है पर भी को आपके दूश्मनों ले ऐ गोली मारती हा अ जैसले ना सब्सक्राण मैं तुम्हारे भाई को पापस ले आए हूँ तुम्हारा भाई वो वो कभी तुम्हें छोड़का दें जाएगा मगर मैं तुम्हें छोड़का नहीं नहीं हाँ मैं आगए हूं सब चीक हो जागा तक अ पार होती पारवती तुम्हें छोड़का चली गए लेकिन तुम्हारी इस मौत में मेरे सीने में एक चौला मुकी पर दिया है और इस चौला मुकी की आख से मैं उन तमाम दुश्मनों को जिन्दा चला दूगो जिन्होंने तुम्हारी चान लिए भाईया इंतकाम की इस चंग में मैं तुम्हारे साथ हूं हूं कि अज़ से तुज़ भूम झाले, वी और दोरीन दोरी है, वी और कि दो पूमें कि तो पूमें है, याले आज़े हैं प्रूटा रुर्णल अजाने जएनेू झाल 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 भाईया झाल मैं उन सब हराम जातों को आपके कदमों में घचीट लाया हूं जो मेरी भावी के खून के जिम्हेदार हैं यह लिजे भाईया यह लो निकल निकल भाद खराम सदो निकल यह लिजे भाईया और इनको इनके किये की सजा दीजिए तो क्या रहे भाईया गोली मारी ने भाईया इंसन ब lawnप में एकल यह लाईभ लड़ लड़की घरामुू और भाईया एकल रिजे फिस्टो सुर्ड़की जिस्टिए में भाईसक घरें तो यह लु政治 के की सरह हैं इंसना के खरिखतों में उनके साथ वदुआ लाईयाईग सेर्स्टतों में यह खरूए झाल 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 अजन सब कुछ खतम हो गया सब कुछ खत्म हो गया । दोस्त भी तुश्मन भी कि अपने भी पराइं भी अब मैं बहुत थक गया रहां बहुत थक गया हूं चल्ड में तक पर इस प्रसित कर लेता हूं तब ही शायद परवती कि आपने वशामती बिले हैं चलिए मैं आपके साथ हूं मैं यहां साथ हूं मैं अब जिन्दा है ला क्या नाम है मेरा शाकाल मेरे नाम का मतलब जी वो शाकाल जी यहने मौत का बाद्शाह और मौत के बाद्शाह को कभी मौत नहीं आगी लेकिन उन दोनों को जरूर मौत आएगी जरूर आएगी चलो कर दो만 कर दोलो कर दो कर दो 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 दोनी दोड़ा है झाल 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 कि अढ़ बाऊे कि अढ़ एगर खूह जब दिमत है कि अढ़ु सब दोर दोर्ते हो फिर्टरों जोर फिरहाग जोर फिरहिए! प्लिट है। क्यों बैं अपने बापको जिन्दा देख कर है रान हो गया क्या है जिस तरह मेरी गोलिया तेरे बुलेट पुरूफ जाकेट से टक्राकर लाउब गई थी उसी तरह तेरी गोलिया भी मेरे बुलेट-फूप जाकेट से तक्रा कर लाउग गई प्रशान कुमार और पीके अब आजी मेरे हाथ में मेरे अब हिम्मत है तो नीचे आ नामर उपर से क्या बड़ी बड़ी बाते कर गाए मैं तो भूली गया कि कुट्टे के साथ वाहत एक कुट्टे का पिल्ला भी है अ क्या साथ जैक कर लोङा लगे बड़ारि नीज हमेगा मेंटे हा पिलेक शाते नीज है नीज है नीज नीज प्राइएव इसक्राइब उन रड़ेYes आख... नेए, पहसा, ने! आखरी पहसी? नेए, नेए, नेए! प्रया! तो आपने क्या किया मेरी जान बचाने के लिए राम तेरे लिए तुम्हें कुछ भी कर सकता हूं तो इस भाई मेरा वक्त पूरा हो गया है मैं जा रहा हूं लेकिन जाने सपहले मुझे वादा करना होगा के जिंदगी में कितनी भी तकलीफे हैं कितने भी कर्ष क्यों ने झिलने पड़े तो कभी पाप के रास्ते पर नहीं चाएगा और आपको कभी अपने सीने से लगाय का मुझे वच्ण देगा हां मैं वाचने देता हुआ भाया कर देता हुआ भाया कर देता हुआ भाया